हिंदी का पहला पूर्टल जिसने सूचना और प्रांती के उस समय में जब की अंग्रेजी का गोलबाला था हिंदी की मशाल को ठाम कर पूरे देश में रोशनी की अलख जगाई आज वैब दुनिया की जगाई हुई वो अलख भारत में फैले हुए हजारों ब्लॉगरों के माध्यम से पूरे देश में जग्मगा रही है वैब दुनिया ने हिंदी साहित्य का जो भला किया जो हिंदी साहित्य के प्रचार पिसार में जो अपना योगदान दिया उसका आकलन नहीं किया जा सकता कविताएं, कहानिया और समाचारों के माध्यम से हिंदी साहित्य को वैब पोर्टल पर पूरा इस्थान दिया मैं चाहता हूँ कि 18 वर्ष जो पूरे हो रहे हैं ये रज़त जैनती में बदलें, स्वन्ड जैनती में बदलें और हजारों हजार साल तर ये वो वेब पॉर्टल ऐसा ही चलता रहे वेब दुनिया की 18 साल गिरह पर बहुत-बहुत मुपारक हूँ मैं वेब दुनिया की शैशाव काल से जुड़ा हूँ और मुझे याद है रिडिफ के लिए और याहू के लिए कुछ शुरवाती ग्रीटिंग कार्ड्स के मजबून मैंने लिखे थे और जिन्हें बहुत लोग प्रेता मेली मुझे वेब दुनिया जब मैं अपने ब्राउजर पर टाइप करता हूँ www.web.dunia.com तो सबसे पहले मुझे एक सुखा दनब होती है कि जैसे ही अंग्रेजी में ये हरूफ मैं टाइप कर रहा हूँ मेरे सामने मेरी अपनी मादरी जुबान, मेरी राश्टर भाश्रा, हिंदी सामने नज़र आ जाएगी विश्व का पहला हिंदी पोर्टल वेब दुनिया रहा है ये बाद जब शुरुवाती दौर में कही जाती थी तो इसको लेकर ऐसा होता था कि शायद ये एक मार्केटिंग इमिक है लेकिन खरामा खरामा वेब दुनिया ने साविद किया कि वो हिंदी की एक बहुत बड़ी ताकत है उसकी एक बहुत बड़ी जुगलबंदी है वेश्विक टकनीक के साथ में दुनिया को बदलते वेब दुनिया ने देखा है दुनिया ने भी वेब दुनिया को बदलते देखा है और जिस तरह से बहुवित इसका कलेवर है अलग-अलग विश्यों को लेकर जिस तरह से अपने पाटकों को समाहित करती है अपने पोर्डल वर्ड वो नकिवल चौंकाता है वो बहुत सुख़दी है हिंदी पत्रकारिता की नरसरी कही जाने वले शहर इंदौर से इसका रापता है और यहीं से ये पूरी दुनिया में हिंदी के रंग को, हिंदी के तेवर को, हिंदी के खुश्बू को और हिंदी जुबान को पूरी दुनिया में पहलाती है इससे अच्छी बात और क्या सकती है वेब दुनिया को मैं सलाम करता हूं और वेब दुनिया खुब खुब आगे जाए। लेब खुब आगे जाए। खुब आगे जाए।